कार्रवाई होगी। मैंने आपको बताया था, पिछली बार भी बताया था कि पुलिस की विशेष टीम कार्रवाई कर रही है। में पहले दो अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया गया। Patna की विशेष टीम के द्वारा तीन अपराध कर्मियों को और गिरफ्तार किया गया।
Patna में हुए बहुचर्चित हत्याकांड nilesh mukhiya हत्याकांड मामले में बीते ही दिन Patna के एसएसपी राजीव मिश्रा ने बड़े खुलासे किए। जी हां, अब इस मामले में बिहार पुलिस मुख्यालय के ADG जितेंद्र सिंह गंगवार को जब भनक लगी तो उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि बचे हुए आरोपी जितने भी फरार चल रहे हैं उनकी गिरफ्तारी जल्द से जल्द होगी, वो बचेंगे नहीं। नमस्कार, मेरा नाम है रोहित वर्मा और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, राजधानी Patna के कुर्जी मोड़ इलाके में जिस तरीके से बहुचर्चित एक हत्याकांड होती है, nilesh mukhiya हत्याकांड, आप अवगत होंगे, पूरा Patna थर्रा उठा था। अपराधियों का बोलबाला इस प्रकार बढ़ चुका था कि बीजेपी नेता को बीच सड़क पर अपराधी निशाना बनाते हैं। और अब इस बीच देखिए कई नए मोड़ सामने आ रहे हैं। लग्जरी गाड़ियों का नाम सामने आ रहा है, 10 लाख रुपए के सुपारी की बात सामने आ रही है, 7 से 8 लोगों का नाम सामने आ चुका है, जिसमें से कल बीते दिन की बात करें तो 3 लोगों की गिरफ्तारी हुई है, 2 शूटर एक लाइनर गिरफ्तार हो चुका है। और पिछले कुछ दिनों पहले Patna के एसएसपी राजीव मिश्रा ने 2 शूटरों को उठाया था, 2 शूटरों की गिरफ्तारी हुई थी, तो कुल 5 लोगों की गिरफ्तारी अभी हो चुकी है। अब बिहार पुलिस मुख्यालय के ADG से जब हमने सवाल किया कि 40 दिन बीतने के बाद बिहार पुलिस के तरफ से कार्रवाई की गई है, मगर अभी भी कई नामजद फरार हैं, पुलिस के हत्थे नहीं चढ़े। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि उनका बचना बिल्कुल भी असंभव है, वो जल्द से जल्द सलाखों के पीछे होंगे। ADG जितेंद्र सिंह गंगवार क्या कुछ कह रहे हैं, सबसे पहले आप वो सुने।
कार्रवाई होगी। मैंने आपको बताया था, पिछली बार भी बताया था कि पुलिस की विशेष टीम कार्रवाई कर रही है। पाटलिपुत्रा थाना अंतर्गत जो गंभीर घटना हुई है उसमें पहले दो अपराध कर्मियों को गिरफ्तार किया गया। Patna की विशेष टीम के द्वारा तीन अपराध कर्मियों को और गिरफ्तार किया गया। कुल मिला के लगातार पुलिस कार्रवाई कर रही है और घटना का उद्भेदन किया जा रहा है।
तो आपने सुना बिहार पुलिस मुख्यालय के ADG जितेंद्र सिंह गंगवार को, जिन्होंने nilesh mukhiya हत्याकांड पर साफ-साफ कह दिया है कि जल्द ही उनकी गिरफ्तारी होगी, जल्द ही वो सलाखों के पीछे होंगे। देखिए, बहुचर्चित हत्याकांड, 10 लाख की सुपारी की बात सामने आती है। 10 लाख रुपए की सुपारी दी गई थी nilesh mukhiya को टपकाने के लिए, और ऐसे में अब बिहार पुलिस ने 3 लोगों को गिरफ्तार किया है। मरीन ड्राइव से उनको उठाया गया है। 40-41 दिनों के बाद Patna police के हत्थे 2 शूटर एक लाइनर लगे हैं। हमने आपको पिछले ही दिनों बताया था, उनकी वाइफ से हमने बात की थी, उनकी वाइफ के सामने साफ-साफ Patna police ने जिस तरीके से 3 दिन का समय दिया था, 3 दिन के बाद 2 शूटर एक लाइनर गिरफ्तार होता है। और अब ADG ने भी साफ-साफ कहा है कि वो बचेंगे नहीं, जितने भी लोग हैं जिनका नाम सामने आ रहा है उन्हें जल्द से जल्द हम सलाखों के पीछे भेजेंगे।
देखिए, तीन टीमें काम कर रही हैं, तीन टीमें लगातार छापेमारियां कर रही हैं और तीन टीमें कब तक उन लोगों की गिरफ्तारी करती है यह देखने वाली बात होगी। इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द live cities को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।